वेलकम है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। m1r5 में तीसरा चैप्टर है आपका Word Processing, और लिब्रे ऑफिस में इसको राइटर बोलते हैं। अगर इस चैप्टर की बात करें तो ये चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि लिब्रे ऑफिस आपके सिलेबस में ऐड है। और इस चैप्टर से यानी Word Processing जिसको राइटर कहते हैं, इससे आपके एग्जाम में 20 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और लिब्रे ऑफिस आप सभी जानते हैं m1r5 के लिए कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसमें तीन चैप्टर है, यानी ये तीन चैप्टर को कवर करेगा आपके, जिसको हम कहेंगे Word Processing यानी राइटर, स्प्रेडशीट यानी कैल्क और प्रेजेंटेशन यानी इम्प्रेस। तो 20-20 नंबर के तीन चैप्टर यानी 60 नंबर आपके सिर्फ लिब्रे ऑफिस से पूछे जाएंगे। तो लिब्रे ऑफिस आप सभी जानते हैं कितना इंपॉर्टेंट आपके लिए है। m1r5 में o level में लिब्रे ऑफिस है, ट्रिपल सी एग्जाम में भी लिब्रे ऑफिस पूछा जाता है। तो m1r5 का जिस किसी बच्चे का भी एग्ज़ाम है, इस वीडियो को मिस ना करें, तेज़ स्पीड में देख सकते हो। जितने भी क्वेश्चन या जितने भी पॉइंट्स आपको बताऊंगा मैं, सारे आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए इस वीडियो को मिस ना करें। शेयर जरूर कर दें अपने दोस्तों के साथ। इसमें हम Word Processing पढ़ेंगे, सेकंड में स्प्रेडशीट और थर्ड वीडियो में प्रेजेंटेशन, यानी 20-20 करके हम 60 नंबरों का जो आपका सिलेबस है लिब्रे ऑफिस वो कवर करेंगे। तो ध्यान से आपको देखना है, 15 मिनट में वीडियो कंप्लीट हो जाएगी। सबसे पहले समझिए कि Libre Office Writer है क्या। Libre Office Writer भी एम एस वर्ड की तरह ही होता है, ठीक है, और ये ओपन सोर्स होता है, यानी बिल्कुल फ्री हो सकता है, आप इसको बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Libre Office Writer से जुड़ी इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो समझ लीजिए। सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है एग्जाम में कि Libre Office Writer में कितनी मीनू होती हैं, तो इसमें 11 मीनू होती हैं। कितनी मीनू होती हैं ये आप लिख लीजिए अपनी कॉपी में कि Libre Office Writer में 11 मीनू होती हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। दूसरी बात ये होती है कि जो इसमें फ़ॉन्ट साइज होता है वो कितना होता है। फ़ॉन्ट साइज यानी जो भी टेक्स्ट लिखोगे उसका फ़ॉन्ट साइज़ क्या होगा, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो होता है डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट साइज़ 12 होता है, और मिनिमम 2 कर सकते हो, जो मिनिमम है वो आप 2 कर सकते हो, और मैक्सिमम कितना कर सकते हो, मैक्सिमम ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन हो जाएगा। और अगर बात करें ड्रॉप डाउन मेनू की, यानी जहाँ से आप सिलेक्ट करते हो माउस से, ठीक है, माउस के कर्सर से जहाँ से आप सिलेक्ट करते हो उसको बोलते हैं ड्रॉप डाउन। उसकी अगर बात करोगे तो मिनिमम उसमें होता है 6 और मैक्सिमम होता है उसमें 96। लेकिन अगर आप कीबोर्ड से टाइप करोगे तो मिनिमम होगा 2 और मैक्सिमम ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट भी पूछ सकता है, ड्रॉप डाउन मिनिमम पूछ सकता है और मैक्सिमम भी पूछ सकता है। जूम पर सी, जूम प्रतिशत आप सभी जानते हैं, इस तरीके से जूम हो जाता है और इस तरीके से ये जूम आउट हो जाता है, जूम इन जूम आउट। तो ये Libre Office Writer में मिनिमम पूछेगा कि बताइए Libre Office Writer में मिनिमम जूम परसेंट कितना परसेंट होता है, तो 20% होता है, मैक्सिमम 600% होता है। ये क्वेश्चन भी आपको याद रखना है, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। शॉर्टकट की Libre Office Writer से संबंधित जो आपके एग्जाम में कई बार पूछी गई हैं और पूछी जाती हैं शॉर्टकट की, तो ठीक है, तो शॉर्टकट की मैंने आपको बताई भी है, उसके लिए अलग से वीडियो बनाई थी, लेकिन आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल होगा, बी से बोल्ड, सी से कॉपी, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वही बता रहा हूँ। आई से इटैलिक हो जाएगा, कंट्रोल एच से होता है find and replace, control J से जस्टिफाई, Control plus shift plus P ये इंपॉर्टेंट है, इन दोनों में से एक शॉर्टकट की जरूर आएगी। सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछी जाती है, ठीक है। तो ये सब स्क्रिप्ट की होती है कंट्रोल शिफ्ट बी और सुपर स्क्रिप्ट की होती है कंट्रोल शिफ्ट पी, ठीक है। कट करने की कंट्रोल एक्स होती है, रेडो की कंट्रोल वाई होती है और अंडो की कंट्रोल जेड होती है। तो ये कुछ शॉर्टकट की हैं, ये आपको याद रखनी है। क्वेश्चन आपके एग्जाम में मीनू से बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, बताइए कौन सा विकल्प किस मेनू में मौजूद है या कौन सा विकल्प किस मेनू में पाया जाता है। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत आते हैं, बहुत, तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले ये पूछा जाता है कि Libre Office Writer में जो वर्ड डॉक्यूमेंट होगा, वर्ड दस्तावेज, वो किस नाम से सेव होता है बाय डिफ़ॉल्ट। बाय डिफ़ॉल्ट किस नाम से सेव होगा? तो Libre Office Writer में बाय डिफ़ॉल्ट हो, लिब्रे ऑफिस कैल्क में पूछे या लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में पूछे, प्रेजेंटेशन किस नाम से सेव होती है, तो अनटाइटल्ड वन के नाम से सेव होती है, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सबसे पहला क्वेश्चन आपका कि अनटाइटल्ड वन के नाम से सेव होगी कोई भी फाइल बाय डिफ़ॉल्ट, इसका नाम चेंज कर सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरा, फाइल का नेम किस कहाँ पर शो होता है, तो टाइटल बार में शो होता है। कहाँ पर? टाइटल बार में शो होता है, ठीक है, ये हो जाएगा। इसका कितनी मीनू होती हैं ये मैं आपको बता चुका हूँ। इसमें ग्यारह टोटल मीनू होती हैं, जो है file, edit, view, insert, format, style, table, form, tools, window और हेल्प। पूछ सकता है बताइए इसमें से कौन सी लिब्रे ऑफिस की जो है मीनू नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आपके क्वेश्चन पूछा सकता है। अब हम सबसे पहले फाइल मेनू पढ़ेंगे, उसके बाद हम एडिट मेनू, इस तरीके से हम सारी की सारी मेनू यहाँ पर पढ़ेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन मैंने बता दिया कि इसमें कितनी मेनू होती हैं, ग्यारह मेनू होती हैं। देखिए फाइल मेनू, देखिए अब यहाँ पे आपके सामने फाइल मेनू है। फाइल मेनू में कौन कौन से ऑप्शन है, सिर्फ आपको ये ध्यान में रखना है, बाकी कुछ भी आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। एक तो कौन सा ऑप्शन किस मेनू में है और उसकी शॉर्टकट की क्या है, ठीक है। जैसे न्यू का ऑप्शन है, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगा। न्यू ओपन इंपॉर्टेंट है, ओपन का ऑप्शन होता है इसमें फाइल मेनू में, और कंट्रोल ओ इसकी शॉर्टकट की होती है, ठीक है। ओपन रिमोट का ऑप्शन भी इसी में होता है, स्क्रीनशॉट साथ साथ ले सकते हैं आप यहाँ पे। Recent document, close, wizard, wizard और टेम्पलेट का ऑप्शन किस मेनू में पाया जाता है ये पूछा जाता है आपसे, तो फाइल मेनू में पाया जाता है। विजार्ड और टेम्पलेट्स का ऑप्शन फाइल मेनू में मिलेगा। सेव का और सेव एज का, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। सेव का और सेव एज का विकल्प किस मेनू में होता है? फाइल मेनू में होता है। Libre Office Writer की किस मेनू में फाइल, किस मेनू में सेव और सेव एज का ऑप्शन पाया जाता है? तो फाइल मेनू में। सेव की शॉर्टकट की कंट्रोल एस होती है और सेव एज की शॉर्टकट की कंट्रोल शिफ्ट एस होती है, ठीक है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। Save remote, save a copy, यानी सेव से संबंधित जितनी भी होंगी वो फाइल मेनू में होंगी। एक्सपोर्ट और एक्सपोर्ट एज, ठीक, एक्सपोर्ट ऐसे आप पीडीएफ में सेव कर सकते हैं फाइल को, तो ये भी फाइल मेनू में होंगे। जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है वो देखिए, प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट प्रीव्यू का मतलब होता है प्रिंट निकालने से पहले आपका प्रिंट किस तरीके का दिखता है, उसकी शॉर्टकट की कंट्रोल शिफ्ट ओ होती है। जैसे ही आप कंट्रोल शिफ्ट ओ करोगे तो प्रिंट के रूप में दिखेगा, यानी जब आप प्रिंट निकालोगे हार्ड कॉपी में प्रिंटर के द्वारा तो किस तरीके का आपका प्रिंट निकलेगा वो दिखाता है। इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल शिफ्ट होती है, हंड्रेड परसेंट आएगी आपके एग्जाम में, सौ परसेंट आएगी किसी न किसी शिफ्ट में, ये ध्यान में रखना आप, ठीक है।
तो प्रिंट प्रीव्यू की कंट्रोल शिफ्ट ओ होती है और प्रिंट करने की क्या होती है, प्रिंट करने की कंट्रोल पी होती है। ये प्रिंट प्रीव्यू का और प्रिंट का ऑप्शन फाइल मेनू में होगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। दो बातें याद रखनी है, फाइल मेनू में और इनकी शॉर्टकट की। उसके बाद है प्रिंटर की सेटिंग इसी से हो जाएगी, इंपॉर्टेंट नहीं है ये। उसके बाद है एग्जिट लिब्रे ऑफिस, ठीक है। क्या है एग्जिट लिब्रे ऑफिस। आपको पूरा लिब्रे ऑफिस एग्जिट करना है तो कंट्रोल क्यों प्रेस करोगे, ये भी ऑप्शन आपका फाइल मेनू में होगा। और दूसरा क्वेश्चन आता है कि Libre Office Writer में आप काम कर रहे हो, करंट विंडो आपको क्लोज करनी है तो कंट्रोल के साथ में डब्लू का प्रेस करेंगे। तो ये फाइल मेनू हो गई है आपकी। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे बता चुका हूँ आपको, इसको आप लिख लीजिए ताकि आपके याद रहे और एग्जाम के टाइम पे आप इसको पढ़ के जाएँ तो आपके नंबर ना छूटें, यानी नंबर ना कटे, अच्छे नंबर आएँ। कंट्रोल जेड, इससे आप अंडो कर सकते हैं, कोई भी आपसे मिस हैपनिंग हो जाती है, गलती हो जाती है, आप उसको वापस ला सकते हैं। कंट्रोल जेड, इससे अंडो हो जाएगा। कंट्रोल वाई से रेडो, ठीक है, कंट्रोल वाई से रेडो हो जाएगा उसके। और ये किस मेनू में हम बात कर रहे हैं, एडिट मेनू की। फाइल मेनू के बाद कौन सी मेनू आती है ये भी पूछ सकता है आपसे। तो फाइल मेनू के बाद एडिट मेनू आती है, उसके बाद व्यू मेनू आएगी। तो एडिट मेनू में होते हैं अंडो, रेडो, कट, कॉपी, ये सारे के सारे ऑप्शन एडिट मेनू में होते हैं, एडिट के ही विकल्प हैं। रिपीट की भी शॉर्टकट की आपको याद रखनी है, कंट्रोल शिफ्ट वाई रिपीट की शॉर्टकट की होगी, एडिट मेनू में ऑप्शन होता है। कंट्रोल एक्स कट करने की और कंट्रोल कॉपी कॉपी करने की आप सभी जानते हैं। पेस्ट करने की शॉर्टकट की कंट्रोल भी होती है, ये भी आपका एडिट मेनू में होगा। पेस्ट स्पेशल ये ऑप्शन भी आपको इसी में मिलता है। और control plus alt plus shift plus V shortcut की होती है पेस्ट स्पेशल की। मैं सही कह रहा हूँ या गलत, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Control plus alt plus shift plus V बताइए पेस्ट स्पेशल की शॉर्टकट की होती है या नहीं होती है, ठीक है। कंट्रोल प्लस ए से सिलेक्ट ऑल कर सकते हो, ये भी आपका एडिट मेनू में होगा, क्योंकि आप एडिट करोगे सिलेक्ट करने के बाद तो एडिट मेनू में होगा। ऑप्शन दिमाग भी आपको लगाना है थोड़ा सा, भाई सिलेक्ट ऑल से क्या होता है, सिलेक्ट ऑल से यानी कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल हो जाता है। अब सिलेक्ट ऑल करने के बाद आप उसको कॉपी कर सकते हो, कट कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो, इटैलिक कर सकते हो, कॉपी भी कर सकते हो, इस तरह के अंडरलाइन कर सकते हो, ठीक है, बोल्ड कर सकते हो, ये सारे के सारे ऑप्शन कलर उसमें कर सकते हो। तो ये सारे के सारे काम आप कर सकते हो सिलेक्ट ऑल करने के बाद। तो ये एडिट मेन्यू में ही होगा क्योंकि एडिट कर रहे हो आप, ठीक है। उसके बाद है select text, control shift I इसकी शॉर्टकट की होती है, ठीक है। फाइंड की शॉर्टकट की कंट्रोल एफ होती है। ये सारे के सारे ऑप्शन एडिट मेन्यू में होते हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ, आप लिख लीजिए अपनी कॉपी में। पहले फाइल मेनू लिखना, उसके नीचे उसके ऑप्शन, ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, जितने बता रहा हूँ उतने लिखना, इंपॉर्टेंट जो है। उसके बाद लिखना एडिट, एडिट के नीचे एडिट के ऑप्शन, जो एडिट मेनू में ऑप्शन उपलब्ध है वो लिखो। इस तरीके से नोट्स बनाओ। फाइंड की कंट्रोल एफ होती है, फाइंड एंड रिप्लेस की कंट्रोल एच होती है, और गो टू पेज, पेज पर जाने के लिए आपकी कंट्रोल जी होती है, ठीक है। एडिट मेनू में हम ये ऑप्शन होते हैं, हम बात कर रहे हैं एडिट मेनू की। उसके बाद है Hyper link, hyper link option भी इसी में होगा और कंट्रोल के इसकी शॉर्टकट की होती है। तो ये हो गया आपका एडिट मेनू, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट है व्यू मेनू। क्या है व्यू मेनू, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। व्यू मेनू में सबसे पहले ऑप्शन होता है नॉर्मल का, वेब का, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो है वो है टूल बार्स और स्टेटस बार। टूल बार और स्टेटस बार का ऑप्शन व्यू मेनू में होता है, ठीक है। रूलर्स, स्क्रॉल बार, ये ऑप्शन भी आपके व्यू मेनू में दिखाई देते हैं, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए formatting marks, control plus F ten इसकी शॉर्टकट की होगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। उसके बाद नीचे कमेंट करने की शॉर्टकट की क्या होती है ये भी पूछ लेता है, control plus alt plus C, ठीक है, ये कमेंट करने की शॉर्टकट की होती है। उसके बाद देखिए फिल शेडिंग और fill names, control plus F eight और कंट्रोल प्लस एफ नाइन इनकी शॉर्टकट की होगी, व्यू मेनू में ऑप्शन है। Side bar control plus F five, side bar की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एफ फाइव और स्टाइल की शॉर्टकट की एफ इलेवन होती है, ये व्यू मेनू में मिलेगा Libre Office Writer की। नेविगेटर की शॉर्टकट की एफ फाइव होती है, नेविगेटर का ऑप्शन व्यू मेनू में होता है और इसकी शॉर्टकट की एफ फाइव होती है, इंपॉर्टेंट है। Data source control shift plus F four इसकी शॉर्टकट की है। और फुल स्क्रीन करने की क्या शॉर्टकट की होती है, फुल स्क्रीन करने की कंट्रोल शिफ्ट जे होती है, control plus shift plus J full screen करने की शॉर्टकट की होती है। और कंट्रोल प्लस जे जस्टिफाई की शॉर्टकट की होती है, control shift O print preview की होती है। ये, ये ऑप्शन प्रिंट प्रीव्यू का फाइल मेनू में मिलता है, लेकिन आपका ये ऑप्शन जो है control plus shift plus J ये आपका व्यू मेनू में देखने को मिलता है और जूम का ऑप्शन भी इसी में होता है। बस ये आपका व्यू मेनू खत्म। उसके बाद है इंसर्ट। इंसर्ट मेनू सबसे पहला है पेज ब्रेक। पेज ब्रेक आपको करना है तो पेज ब्रेक करने की शॉर्टकट की क्या होगी ये पूछता है। पेज ब्रेक करने के लिए हम यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस एंटर का। पेज ब्रेक करने के लिए कंट्रोल प्लस एंटर का यूज़ करते हैं। एक क्वेश्चन ये बन जाता है। Image, chart, media, object, shape, section, ये सारे के सारे ऑप्शन लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। इमेज का ऑप्शन इंसर्ट मेनू में, चार्ट का ऑप्शन इंसर्ट मेनू में, मीडिया, ऑब्जेक्ट, शेप, ये सारे के सारे ऑप्शन इंसर्ट मेनू में होते हैं। टेक्स्ट बॉक्स का भी इसी में कंट्रोल की control plus alt plus C comment की शॉर्टकट की होती है। कमेंट का ऑप्शन किस मेनू में पाया जाता है? कमेंट का ऑप्शन इंसर्ट मेनू में मिलेगा। कमेंट का ऑप्शन राइटर, कैल्क, इंप्रेस तीनों की इंसर्ट मेनू में ऑप्शन मिलता है कमेंट का, कंट्रोल ऑल्ट प्लस सी इसकी शॉर्टकट की होती है। हाइपर लिंक की शॉर्टकट की देखिए, हाइपर लिंक का ऑप्शन उसमें भी था लेकिन वहाँ पर उसकी शॉर्टकट की नहीं दी थी, लेकिन शॉर्टकट की के साथ अगर पूछे तो ये इंसर्ट मेनू में मिलेगा। हाइपर लिंक का ऑप्शन व्यू मेनू में नहीं, ये किस में मिलता है? इंसर्ट मेनू में मिलता है। आप लिख लीजिए इसको, हाइपर लिंक का ऑप्शन किस में मिलेगा आपको? इंसर्ट मेनू में मिलेगा। कंट्रोल प्लस के इसकी शॉर्टकट की होती है हाइपर लिंक की, ठीक है। बुक मार्क का ऑप्शन भी इसी में होता है, बुक मार्क का ऑप्शन भी इसी में होता है। और फुट नोट और एंड नोट का ऑप्शन भी इसी में होता है, फुट नोट और एंड नोट का ऑप्शन भी इसी में होता है, यानी इंसर्ट मेनू में होता है, ठीक है।
Page number, header and footer. देखिए फुट नोट पूछे, एंड नोट पूछे, हेडर पूछे या फुटर पूछे, ये सारे के सारे ऑप्शन आपके इंसर्ट मेनू में, क्योंकि इंसर्ट करोगे तो इंसर्ट मेनू में ही आपको मिलता है। तो ये है आपकी इंसर्ट मेनू। अब आती है फॉर्मेट मेनू। अब क्या है, फॉर्मेट मेनू है। टेक्स्ट का, स्पेसिंग का, अलाइन टेक्स्ट, लिस्ट, ये सारे के सारे ऑप्शन फॉर्मेट मेनू में मिलते हैं और ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम के लिए इतना, क्योंकि इन्हें पूछे नहीं जाता। क्लियर डायरेक्ट फॉर्मेटिंग की शॉर्टकट की कंट्रोल एम होती है और प्रेजेंटेशन में कंट्रोल एम का यूज़ किस लिए करते हैं, न्यू स्लाइड के लिए करते हैं, ठीक है, किस लिए करते हैं, न्यू स्लाइड के लिए करते हैं। और कंट्रोल एन का न्यू पेज के लिए करते हैं राइटर में। देखिए पैराग्राफ इंपॉर्टेंट नहीं है ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इतना। बाकी वाटर मार्क ऑप्शन भी इसमें मिलेगा आपको फॉर्मेट मेनू में, ठीक है, और यहाँ से इतना कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। उसके बाद आती है स्टाइल, बस फॉर्मेट में उतना ही लिखना है जो मैंने आपको बताया है। उसके बाद आती है स्टाइल मेनू। कौन सी स्टाइल मेनू आती है? सबसे पहला क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम में कि बताइए टेक्स्ट बॉडी किस मेनू में होता है, तो स्टाइल में, और कंट्रोल प्लस ज़ीरो इसकी शॉर्टकट की होती है, ठीक है। उसके बाद है sub title, title, heading one, heading two, heading three, ये सब स्टाइल मेनू में मिलेंगे। और हेडिंग वन की शॉर्टकट की कंट्रोल वन, हेडिंग टू की कंट्रोल टू, हेडिंग थ्री कंट्रोल थ्री, ये तीनों के तीनों हेडिंग के ऑप्शन आपको मिलते हैं स्टाइल मेनू में। ये ध्यान में रखना है, याद रखना है, ठीक है। लिख लीजिए अपनी कॉपी में, याद रहेगा आपको फिर। बाकी स्टाइल मेनू से यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बाकी नीचे आप दो देख लीजिए, update selected style, control shift F eleven और new style from section selection है सॉरी, तो शिफ्ट प्लस एफ इलेवन इसकी शॉर्टकट की होती है। ये दोनों भी इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए। मैनेज स्टाइल की शॉर्टकट की पूछ लेता है कभी कभी, तो मैनेज स्टाइल की शॉर्टकट की एफ इलेवन होगी। मैनेज स्टाइल का ऑप्शन किस मेनू में मिलता है, तो स्टाइल मेनू में मिलता है। मैनेज स्टाइल का ऑप्शन Libre Office Writer की स्टाइल मेनू में मिलेगा, एफ इलेवन इसकी शॉर्टकट की होती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टेबल, ठीक है। इंसर्ट टेबल, ये ऑप्शन किस मेनू में होता है? इंसर्ट टेबल का ऑप्शन Libre Office Writer की टेबल मेनू में होता है। कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व इसकी शॉर्टकट की होती है, कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व इसकी शॉर्टकट की होती है। बाकी इंसर्ट, डिलीट, सिलेक्ट और साइज, ये सारे ऑप्शन भी आपको इंसर्ट टेबल इसमें टेबल मेनू में मिलते हैं, ठीक है। फॉर्मूला इसकी शॉर्टकट की क्या होती है? फॉर्मूला एफ टू क्या होती है? एफ टू इसकी शॉर्टकट की होती है। ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है फॉर्म मेनू, ठीक है। फॉर्म मेनू में इंपॉर्टेंट नहीं है कुछ ज़्यादा। डिज़ाइन मोड, कंट्रोल विजार्ड, ये पूछे नहीं जाते आपके एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है जो सिर्फ वही बता रहा हूँ आपको मैं। बाकी आप लिख लीजिए फॉर्म मेनू, और फॉर्म मेनू में आपको लिखना है फॉर्म नेविगेटर, ये ऑप्शन आपको मिलता है इसमें। बाकी आप अपनी इच्छा से लिख सकते हैं। नेविगेशन बार का इसमें ऑप्शन मिलता है, ठीक है। फाइल सिलेक्शन का ऑप्शन भी इसी में है, इमेज कंट्रोल का, ग्रुप बॉक्स का, ये दो चार ऑप्शन लिख सकते हैं, याद रहेगा आपके।
टूल्स मेनू से आपके एग्जाम में भर भर के क्वेश्चन आते हैं, कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन टूल्स मेनू से पूछेगा पूछेगा टूल्स मेनू में, ठीक है। सबसे पहला ऑप्शन होता है स्पेलिंग का। टूल्स मेनू में स्पेलिंग का ऑप्शन होता है, स्पेलिंग की शॉर्टकट की एफ सेवन होती है। ऑटोमेटिक स्पेलिंग चेकिंग की शॉर्टकट की शिफ्ट प्लस एफ सेवन होती है और थिसारस की एफ सेवन को कंट्रोल प्लस एफ सेवन होती है। ये तीनों शॉर्टकट की में से एक या दो शॉर्टकट की आएगी और ये तीनों के तीनों ऑप्शन टूल्स मेनू में होते हैं। तीनों के तीनों ऑप्शन टूल्स मेनू में होते हैं, स्पेलिंग का, ऑटोमेटिक स्पेलिंग का और थिसारस का, ठीक है। ऑटोमेटिक स्पेलिंग चेकिंग की shift plus F seven, spelling की एफ सेवन और थिसारस की कंट्रोल प्लस एफ सेवन होती है। लैंग्वेज का ऑप्शन भी इसी में होता है, ऑटो करेक्ट का ऑप्शन भी इसी में होता है, ऑटो करेक्ट का ऑप्शन भी इसी में होता है और इसकी शॉर्टकट की होती है control plus F three. Auto text की शॉर्टकट की क्या होती है, ऑटो टेक्स्ट की होती है कंट्रोल प्लस एफ थ्री, ये भी आप लिख लीजिएगा। बाकी इससे इम्पोर्टेंट और कुछ क्वेश्चन नहीं बनता है। अपडेट का और प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट का ये तो इसमें होता ही है। मैक्रोज का ऑप्शन भी इसी में होता है, टूल्स मेनू में होता है मैक्रोज का ऑप्शन। और एक्सटेंशन मैनेजर का भी कंट्रोल प्लस ऑल्ट प्लस ई इसकी शॉर्टकट की होती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है दस नंबर पे जो है वो है आपकी विंडो मेनू। और विंडो मेनू में दो ऑप्शन है सिर्फ, न्यू विंडो का और क्लोज विंडो का। न्यू विंडो का और क्लोज विंडो का। क्लोज विंडो की शॉर्टकट की कंट्रोल डब्लू होती है, मैंने आपको बताया था। अगर पूछेगा लिब्रे ऑफिस क्लोज करना है तो कंट्रोल क्यू फाइल मेनू ऑप्शन होता है। और अगर पूछेगा करंट विंडो क्लोज करनी है Libre Office Writer में तो कंट्रोल प्लस डब्लू से क्लोज होगी और ये ऑप्शन आपको विंडो मेनू में मिलता है। अनटाइटल वन के नाम से Libre Office Writer में आपकी फाइल सेव होती है, ठीक है, ये भी आपको पता चल गया। उसके बाद है हेल्प मेनू। उसके बाद कौन सी आएगी, हेल्प मेनू आती है। हेल्प मेनू से सिर्फ एक क्वेश्चन बनता है कि हेल्प प्राप्त करने के लिए, सहायता प्राप्त करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ करते हैं, तो एफ वन शॉर्टकट की का यूज़ करते हैं और ये ऑप्शन आपको हेल्प मेनू में ही मिलता है। तो ये हो गए हैं आपके जो मैंने आपको बताए थे Libre Office Writer यानी Word Processing का हमने जो पढ़ा पंद्रह मिनट में आपको कंप्लीट बता दिया है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखी होगी आपने, तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन प्रिपेयर हुए होंगे। इसको आप लिख लीजिए, नोट्स बनाइए अपने, और जो भी क्वेश्चन बताए हैं इनको आप बार बार रिवीजन करिए, अपना नोट्स रिवाइज करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।